आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, ये हमारा आज का सवाल, आइए इसे हल करते हैं। एक परीक्षा में 50 प्रतिशत अभ्यर्थी अंग्रेजी में फेल हुए, 40 प्रतिशत हिंदी में फेल हुए और 15 प्रतिशत दोनों विषयों में फेल हुए। कितने प्रतिशत अभ्यर्थी अंग्रेजी और हिंदी दोनों में पास हुए? ये पास बताना है दोस्तों। आइए इस सवाल को हल करते हैं। वेन आरेख द्वारा वेन डायग्राम बनाएंगे। तो दोस्तों ये गोला बना लेंगे एक हम, ये हमारा हो गया हिंदी के लिए, ये हो गया दोस्तों पहले अंग्रेजी के लिए बना लेते हैं, ये इंग्लिश के लिए हो गया, फिर हिंदी के लिए ये एच से हिंदी हो गया। इसमें 50 प्रतिशत अभ्यर्थी फेल हुए हैं, इसमें 50 प्रतिशत फेल हुए हैं और हिंदी में फेल हुए हैं 40 प्रतिशत। और कहा गया है दोस्तों 15 प्रतिशत दोनों विषयों में फेल हुए हैं। तो इस हिंदी और अंग्रेजी के लिए कौन सा ऐसा क्षेत्र है? ये वाला क्षेत्र है जो दोनों विषयों को रिप्रेजेंट करता हो, यानी कि दोनों विषयों को दर्शाता हो। ये क्षेत्र में पंद्रह प्रतिशत फेल हो गए। अब दोस्तों पचास प्रतिशत अंग्रेजी में फेल हुए थे, यहाँ इस गोले में मैंने पंद्रह लिख लिया, तो अभी कितना लिखना रह जा रहा है, पैंतीस और लिख देंगे, पैंतीस प्रतिशत। और दोस्तों अगर हिंदी में चालीस प्रतिशत फेल हुए थे और इसी गोले में पंद्रह प्रतिशत लिख उठा तो कितना बच गया, पच्चीस प्रतिशत। यानी कि दोस्तों ये जो पैंतीस पंद्रह पच्चीस है ना, ये किसी न किसी विषय में फेल हुए लोग हैं, ये फेल हुए लोग हैं, ये किसी न किसी विषय में तो फेल हैं ही। तो दोस्तों कहा गया है कि दोनों विषयों में पास, दोनों में पास हुए, अंग्रेजी और हिंदी दोनों में पास होने वाले, अगर वो दोनों में पास हैं, दो ही विषय हैं, तो इसका मतलब वो फेल कहीं से नहीं होने चाहिए। यानी कि फेल कितने हुए हैं कुल, फेल हुए हैं पैंतीस प्रतिशत, चाहे किसी भी एक ही विषय में फेल हुए हों, और पंद्रह प्रतिशत ऐसे हैं जो दो विषय में फेल हुए हैं, और पच्चीस प्रतिशत ऐसे हैं जो हिंदी में फेल हुए हैं। तो दोस्तों ये फेल होने वालों को क्या प्रतिशत है, पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह के पाँच हासिल एक दो एक तीन एक चार चार तीन सात, पचहत्तर प्रतिशत तो ऐसे हैं दोस्तों जो कहीं ना कहीं किसी न किसी में फेल हैं। और जो दोनों विषयों में पास होंगे तो सौ में से दोनों में पास वाले निकालेंगे हम, तो हमेशा कुल का क्या होता है, कुल होता है हमेशा सौ प्रतिशत। तो दोनों में पास वाले क्या हो जाएंगे, सौ में से जब हम पचहत्तर घटा देंगे तो ये पास छात्रों का परसेंटेज आ जाएगा। तो इसमें सौ में से पचहत्तर गए, पच्चीस प्रतिशत ऐसे होंगे जो दोनों में पास होंगे। ये हमारा बी विकल्प सही है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।